वित्तीय वर्ष 2024 में upi fraud के मामलों में पचासी प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। वित्त वर्ष 2023 में फ्रॉड के मामलों की संख्या सात लाख पच्चीस हजार थी, जो वित्त वर्ष 2024 में बढ़कर तेरह लाख बयालीस हजार हो गई है। 2023 में आम लोगों से जहां पाँच सौ तिहत्तर करोड़ रुपए की ठगी हुई, वहीं 2024 में यह प्रतिशत बढ़कर एक हजार सत्तासी करोड़ रुपए हो गया। वित्त मंत्रालय ने संसद में दिए जवाब में ये चौंकाने वाले आंकड़े बताए हैं। इस खुलासे से देश के तेजी से बढ़ते डिजिटल पेमेंट इकोसिस्टम को सुरक्षित करने में बढ़ती चुनौतियों से लोगों को सावधान और सरकार द्वारा कुछ खास कदम उठाने के प्रयास किए जाएंगे। यह डेटा धोखाधड़ी की समस्या के पैमाने को दर्शाता है। वित्तीय वर्ष 2024 और 25 में छह लाख बत्तीस हजार upi धोखाधड़ी की घटनाएं पहले ही रिपोर्ट की जा चुकी हैं। इसमें चार सौ पचासी करोड़ रुपए की राशि शामिल है। कुछ ही महीनों में यह आंकड़ा पिछले साल के मुकाबले लगभग आधा हो गया है। देश में upi का प्रभावी ढंग से उपयोग किया जा रहा है। देश में कुल upi लेन देन में साल दर साल सत्तावन प्रतिशत की वृद्धि हुई है। अनुमान है कि वित्त वर्ष 2023 में upi लेन देन 8,371 करोड़ रुपए से बढ़कर वित्त वर्ष 2024 में 13,113 करोड़ रुपए हो जाएगा। चालू वित्त वर्ष 2024-25 के लिए आठ हजार पांच सौ छाछठ करोड़ का लेन देन पहले ही दर्ज किया जा चुका है, जो धोखाधड़ी के मामलों में वृद्धि के बावजूद प्लेटफॉर्म के बढ़ते उपयोग को दर्शाता है। वित्त मंत्रालय ने क्या कहा? धोखाधड़ी में वृद्धि के जवाब में मंत्रालय ने डिजिटल भुगतान पारिस्थितिकी तंत्र में सुरक्षा में सुधार और कमजोरियों को कम करने के उद्देश्य से कई उपायों के बारे में जानकारी दी है। भारतीय रिजर्व बैंक ने एक केंद्रीय भुगतान धोखाधड़ी सूचना रजिस्ट्री लागू की है, जो उन्नत एआई और मशीन लर्निंग मॉडल का उपयोग करके भुगतान धोखाधड़ी को ट्रैक करने और रिपोर्ट करने के लिए डिजाइन की गई प्रणाली है। अनधिकृत गतिविधि को रोकने के लिए डिवाइस बाइंडिंग, पिन आधारित दो फैक्टर प्रमाणीकरण और दैनिक लेन देन सीमा के साथ सुरक्षा को भी मजबूत किया गया है। सरकार आम जनता को साइबर स्कैम की रिपोर्ट करने के लिए प्रोत्साहित करने पर ध्यान केंद्रित कर रही है। इसने संदिग्ध गतिविधि को चिह्नित करने के लिए उपयोगकर्ताओं के लिए राष्ट्रीय साइबर अपराध रिपोर्टिंग पोर्टल और हेल्पलाइन नंबर 1930 लॉन्च किया है। आम जनता के बीच जागरूकता बढ़ाने के लिए साइबर अपराध को रोकने के बारे में लोगों को शिक्षित करने की पहल की जा रही है। इसमें लोगों को धोखाधड़ी के बारे में जागरूक करने के लिए एसएमएस, रेडियो और सार्वजनिक सलाह के माध्यम से अभियान शामिल हैं। इसके अतिरिक्त दूरसंचार विभाग ने संचार साथी पोर्टल पर चक्षु सुविधा शुरू की है, जिससे उपयोगकर्ता धोखाधड़ी वाले संचार की स्वयं रिपोर्ट कर सकते हैं। इस पहल में उपयोगकर्ताओं को धोखा देने के लिए डिजाइन किए गए कॉल, एसएमएस और व्हाट्सएप संदेश शामिल हैं, जिनकी रिपोर्ट आम जनता द्वारा की जा सकती है।
भारत में upi के विस्तार के साथ मंत्रालय ने देश की संसद को आश्वस्त किया कि यह पहल डिजिटल भुगतान को सुरक्षित करने और सिस्टम में जनता का विश्वास बनाने के एक बड़े प्रयास का हिस्सा है। upi धोखाधड़ी के मामलों में वृद्धि चिंता का विषय है। मंत्रालय ने जोर देकर कहा कि तेजी से बढ़ते भुगतान प्लेटफॉर्म के सुरक्षित उपयोग को सुनिश्चित करने के लिए सक्रिय उपाय और जन जागरूकता अभियान बेहद जरूरी है।